Welcome back guys और इस next series में आपका फिर से स्वागत है और अब हम फिर arrays पर बात करने जा रहे हैं और एक और classic example cover करने जा रहे हैं जिसमें आपके arrays, आपके collection loops, आपके normal loops, f functions, सब कुछ cover होने जा रहे हैं तो जो लोग नहीं जोड़े हैं वो please यह series follow करें introduction series से start करें variables में loops में और collection loops में जाएं पहले और फिर आप इस series को start करें जो की arrays के उपर है अब इस situation में जो आज का हमारा task है बहुत interesting और बहुत powerful है हमेशा की तरह इस पार भी कुछ नया करेंगे different करेंगे अब आपको याद हो कि पिछली series में हमने एक code बनाया था जिसमें हमने कहा था कि यह आपका table है और यह है आपका दूसरा table और हम यह चेक कर रहे थी कि कौन सा table इस table की कौन कौन सी values अगर हमें ढूंड़नी है इसमें available है तो message box के तरू हम वो values को pick कर रहे थे ठीक है अब हमारे सामने same situation वह ही है लेकिन एक छोटा सा twist है twist यह है आपका user कहता है कि मैं actually आपसे कुछ ऐसा चाहता हूं कि table one तो ठीक है table one को fix रहने दो क्योंकि उसमें मुझे values ढूंड़नी है लेकिन मेरे control में यह कर दो कि मैं जिस table को ऐसे select करके छोड़ दूँ वो values ही check हो इस main table में यानि अगर मैं सिर्फ यह cell select करके रखूं तो सिर्फ यह check होना चाहिए कि यह इसमें है यह इसमें नहीं है और अगर मैं इस table में सारा select करूं तो सारा check हो अगर मैं सिर्फ यह select करूं तो सिर्फ यह हो और अगर मैं मान के चलो मैं इस टेबल को बढ़ा देता हूं यहां पे और वैलिज आगी है तो वो हो यानि कहने का मतलब यह है कि कि सेलेक्शन के बेस पे मेरा काउपारिजन इस टेबल से होना चाहिए जो बिल्कुल फिक्स है ठीक है तो गाइस पॉस्ट कर सकते हैं वीडियो आप चाहें तो इस फे खुद ट्राइग कर सकते हैं और सूचें कि सेलेक्शन का concept आप कहां से लेके आएंगे तो आपको याद होगा हमने एक loop बनाया था collection loop for each cell in selection आज हम series 4 में वो ही करने जा रहे हैं आप ध्यान से मेरी बात सुनेगा इसमें challenges क्या हैं वो मैं पहले आपको समझा देता हूं सबसे बड़ा challenge तो पहले आपके सामने यह है कि आप जो user ने select किया है वो कैसे VBA में capture करवाएंगे कि यही capture करना है वो challenge खतम कर देते हैं मैं बता देता हूं collection loop for each cell in selection आपने यह देखा होगा collection loop series में मेरा last video था रहे हैं अच्छा दूसरा challenge यह है कि ठीक है यह selection आपने उस loop के थूप बना दी पर फिर यह कैसे check करेंगे कि जो selection में values आ रही हैं वो इस array में जानी चाहिए है कि नहीं तो guys उसी पर हम आगे बात करते हैं जब आप for each cell in selection लगाओगे तो वो loop automatically आपका selection में चलेगा आपने बस वही करना है कि अगर आप इसको select करके बैठे हैं तो तीन बार loop चलेगा क्योंकि selection में तीन items हैं बस इनी एक-एक items को आप for each cell के अंदर loop के अंदर लगा के comparison करना इसके साथ शुरू कर दो ठीक है तो चलिए बनाते हैं इस code को और अब हम बात करते हैं comparison selection तो इसमें आपका आज एक नया collection loop यूज होगा आरेस के साथ ठीक है तो सबसे पहले as usual मैं अपना एक final area बनाता हूं ठीक है यह मैं इसका नाम दे देता हूं dim table 2 और कितने इसमें values हैं जो मारा column D है इसमें 17 values तो 17 बना देते हैं ठीक है यह तो आपने किये हुआ है आप इसको फटा-फट से run करते हैं for j equals to 0 to 17 ठीक है यह loop 17 बार चलेगा और हम इसमें जो अपनी values है table array 2 की वो fill करते चलेंगे और यह fill मैं कहां से करूंगा आपको बताया था मैंने रू number लेंगे और column number लेंगे column number होगा D यानी 4 ठीक है और इस तरीके से आप इसको चलाएंगे और by the way इसको आर क्यू करना है इसको j plus one कर देते हैं ताकि हमारा लूप चलता रहे यह पहले हम discuss कर चुके तो finally यहां पे आपका loop त्यार हो गया मैं आरे त्यार हो गया ठीक है तो मैं अगर यहां पर break code डालूं और check करूं कि array चला की नहीं चला आईए जरा देखें जरा run करते हैं okay fantastic code चल गया local window में check कर लेते हैं क्लिक करता हूं और हमारे पास पूरा table तयार हो गया बिल्कुल बढ़िया देखने जरा 54 से डी तक last values की array की डी है क्या हमारे पास डी है येस हमारे पास टी है तो इसका थोड़ा सा मैं width गटा देता हूं यहां से और इस तरीके से तो अब यह हम इसको बीच में set कर लेते है अब हमें दिखता भी रहेगा अब यही चीज आप क्या करने जा रहे हो आपको Monday Tuesday Wednesday चेक करना है लेकिन अब मुद्धा हमारे पास challenge यह है नई चीज जो हम सीखने यह जा रहे है कि अब हम cells का use नहीं कर सकते अब यह नहीं कह सकते कि एक array बना लो और Monday Tuesday Wednesday डाल दो कैसे पता ल दो वैल्यू करनी तो अब आपका जो comparison का जो values है वो change होगी है इसी दे हम यहां पे आप वो code यूज करने जा रहे हैं यहां पे हम comparison शुरू कर रहे हैं मैं यह कहता हूं कि if them myself as range याद होगा आपको यह code हमने बनाया था collection लूप में right for each myself in selection right next myself नए लोगों को नए subscribers को सबसे पहले very warm welcome और यह series आप पूरा sequence में देखें sequence में मेरे हर वीडियो में beginning में share होती है right almost हर वीडियो में तो पहले पूरा sequence देखें introduction variable loops collection loops उसके बाद आप arrays पे आए तो guys यह loop क्या करेगा selection में पूरा code run करेगा यह हम जानते हैं तो बस यही तो करना है इसके बाद आप क्या करोगे इसके बाद जो भी selection में पहली cell की value होगी जैसे इसमें होगी Monday उसको यहां पे 17 बार run करना है तो बस आप यहां पे एक loop लगा दीजिए और उस loop का मैं नाम ते देता हूं 4g equals to 0 to 17 तो selection के अंदर भी एक 17 times loop चलेगा Monday से Tuesday जाने से पहले 17 times वो code run होगा और comparison होगा कि जो हमारी cell की value है क्या वो value हमारे उस array के कौन सा array table 2 कौन सा index इंडेक्स तो पहले 0 होगा 1 होगा फिर 2 होगा 3,4,5,6,7 यह सब होगा तो इसका index आप इस तरही के से देंगे जहां भी आपको यह value equals to मिलती है आप क्या करेंगे इसके बाद आप उसको obviously capture कर लेंगे तो एक store नाम का variable बनाते है store मैं बारबा story यूज़ करता हूँ आप कुछ भी कर सकते हैं ऐसे हमने याद होगा हमने यह कुछ ऐसी code बनाया था ठीक है और अगर आपको कुछ भी नहीं मिलता है तो आप else and if भी कर सकते हैं इस तरीके से यह आपका code चलेगा ठीक है तो यह यार और मैं अब इसको run करता हूँ और finally जब यह पूरा code run हो जाएगा एक पर message box में हम डाल देंगे values found are और उसको आप अपने store variable से join करते हैं ठीक है यह सब हम कर चुके हैं तो आईए ज़रा बात करते हैं तो सबसे पहले मैं जो select करूँगा वो करूँगा Monday and Tuesday ठीक है Monday है इसमें I think Monday है इसमें Tuesday नहीं है तो आपका अंसर क्या होना चाहिए only Monday तो चलिए run करते हैं और effort करता हूँ मैं सबसे पहले variable not defined शायद मैंने store को declare नहीं किया तो मैं store को declare कर देता हूं as long ठीक है जी आगे बढ़ते हैं और यह लीजे अब table 2 को देखते रहें यहाँ पर table 2 की values सारी फिल होंगी तो यह आपका 54 हो गया आपका 34 56 अजे तो यह सारी values आपकी फिल होती रहेंगी राइट यह values फिल होने के बाद अब हम आगे हैं comparison पे और अब हम यह कह रहे हैं कि for each my cell in selection यानि selection में जितने मेरे cells हैं उन सभी के लिए आप यह loop run करें और इससे पहले आप next cell में जाएं मेरा comparison 17 टाइम्स करें और किसके साथ जो भी मेरी अभी current value है Monday उसको इस table array के साथ ढूनना शुरू करें अभी यह subscribe out of a range इसलिए दिखा रहा है क्योंकि जो आपका J है यह जो J है राइट इस J को सबसे पहले आपको यहां पर रन करना होगा इस लाइन को रन करना होगा क्योंकि J अभी 18 है पिछले code से रन होके आया है 17 टाइम्स रन हुआ था फिर next J ने 18 कर दिया और array में 18 इंडिक्स की जगा नहीं है तो इस लाइन को जब हम रन करेंगे तो 18 ओ हमें यहां पर दिख रहा है यहां पर जब मैं hover करूंगा ठीक है तो यह हो गया आपका value तो 54 और जो आपका Monday है MON वो equal नहीं है तो हम क्या करेंगे else में जाएंगे और आगे की value चेक करेंगे राइट आगे की value में अलब जो क्योंकि यह loop 17 times चलेगा तो अब हमारा जो J है वो आपका one हो चुका है यानि अब आप same Monday value को इस table के 34 से compare करेंगे यह वाला राइट तो यह इसको कहीं नहीं मिलेगा लेकिन हमें तो इसको चलते ज जाना है चलते जाना है चेक करना है और actual में यहाँ पर मिलेगा fourth index में तो आए जरा इसको run करते हैं अभी तो यह else में ही चलेगा right और अब आपका table 2 हो गया हमारा 56 इसको फिर run करते हैं और अब हो गया आपका I think Ajay और अभी भी नहीं है equal फिर run करते हैं else में गया अजे के ब पार Monday हो गया अब देखते हैं तो अब यह आपका है MON और यह है मेरा MON दोनों की spellings भी same है के sensitivity issue भी नहीं है तो definitely इस code को देन में जाना चाहिए देखें जरा okay fantastic तो store पहले से MP है कुछ नहीं है इसमें और जो हमने हमने जो cell capture किया है वो MON capture किया है तो MON जो capture किया है वो आपका store में आजेगा all right एक नया error live error आपके सामने मैंने कोई plan नहीं किया चेक करते हैं type mismatch मुझे बता हो गाइस type mismatch का बात है आपको मैंने variable chapter में यह error clear करवाए था debug करता हूँ check कर लेता हूँ देख रहे हो आप store पे problem आगी store पे आती problem मैं समझ गया कि variable की type होगी है mismatch और उसका reason यह है मैंने इसको long दे दिया था अगर long दिया है तो यह number absorb करेगा यह कैसे कोई text value absorb कर सकता है right क्योंकि यहाँ पे mon है right और mon है text तो यह मुझे गडबढ़ होगी मुझे यहाँ पे इसको लिखना चाहिए था string ठीक है अब आप इसको change करेंगे तो code आपसे बूलेगा कि reset होना मांता है right तो मैं reset कर देता पता लगा लिया हमने right कि क्या कहानी थी फटा फट से break code डालते हैं और इसको दुबारा से run करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो अब मैं इसको फटा फट से run करने जा रहा हूँ तो monday हमारा मैं इसको run कर रहा हूँ जहां तक हम रुके थे ठीक है और अब हमारे पास table 2 हो ग हम स्टोर में capture कर लेंगे MON यानि कि वो value वहां पर है अब जैसे ही आपने ये value पता लगा ली कि यह है आप दुबारा लूप क्यों run करेंगे है न क्योंकि जैसे अभी तो यह run होता रहेगा आप देख रहे हो क्योंकि J को कहां तक run होना है 17 तक लेकिन अभी हम 5 पर बैठे ह इसको run होना है और आप 5 पर बैठे हैं क्यों time waste करें जब वो मिल गया हमें जब वो हमें मिल गया है हमने store में capture कर लिया है तो ideally हमें loop से बाहर आ जाना है जैसे ही then में हम उसको capture करते है exit for ठीक है तो फिलाल के लिए मैं इसको manually यहां पर खीच के exit कर देता हूं ठीक है यह ली group तो बारा run होगा ठीक है और अब आपके सामने selection जो for each micelle है उसमें पढ़ा है Tuesday आप यह Tuesday को 17 times check करेगा और मिलता है तो मिलेगा नहीं तो यह out हो जाएगा और I think का आपके इस array में कहीं भी Tuesday नहीं है तो इसका मतलब मैं इसको फटा-फट से run कर दूं आप देखें यह else में जाएगा else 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 ठीक है एक काम करते है ना पड़ा-फट से यहाँ पर ब्रेक को ढाल देता हूं और इसको run कर देता हूं क्या attention है यहाँ पर आके रुख जाएगा right run हो गया okay मैं इसको sorry f5 करता हूं यह लीजिए ठीक है store में अभी भी Monday है क्योंकि Tuesday था ही नहीं next my cell क्या next my cell run होगा नहीं होगा क्योंकि selection में दो ही तो फाइनली आपके पास answer आजएगा Monday ठीक है तो यह भी एक अच्छा आपके पास example है collection loop का combination में कैसे हम यूज करते हैं अब देखिए अगर मैंने selection अपनी कर दी Tuesday and Wednesday अना Tuesday आपको मिल रहा है यहाँ पर I think नहीं है तो कब message जो है blank आएगा मैं इसको run करूँ यह लीचे राइट टेस्टिंग कर लेना थोड़ी और अब मैं select करता हूँ सिर्फ इसी cell को अजे को तो यह मिलना चाहिए राइट तो इसको जब मैं code को run करूँगा तो message box में आना चाहिए अजे ठीक है fantastic उसके बाद मैं कहता हू मुझे चाहिए Wednesday अजे और Friday मान के चलते हैं तो अजे भी है और Friday भी है तो आपके पास यह selection के recording answer आना चाहिए ठीक है यह लीचे अजे और Friday दोनों आ गया राइट इतना है इनी इस range की बाद थोड़ी हो रही है यह तो selection है selection में आप कुछ भी कर लो आप जैसे मैं कहता और यहां पर मैंने एक value डाल दी ppt ठीक है मैं कहता हूँ जी अब इस पर चलाया जाए तो आप इसको पूरे को select कर लो जो भी selection होगा उस पर यह for each चलेगा और एकर करके सारे comparison इसमें करता रहेगा यह array मेरा पहले से fix है right मैं code को run करता हूँ और आपके पास fantastic results available है W.E.R.R.E.P.P.T. right guys तो इसी के साथ हमारा यह तीसरा series भी खतम हुआ I hope अब आपको काफे कुछ पता लग रहा होगा कैसे arrays और पीछे की सारी चीज़ें आपस में connect होती है right loops combination of loops especially collection loops और phonics loop और arrays wow amazing तीन तीन चीज़े एक साथ right all right guys so मिलते हैं अगली series में बने रहें इसके साथ और कुछ और नया करने की कोशिश करते हैं thank you so much bye bye